हेलो दोस्तों आज मैं बात करूंगी सावन मास में सोमवार का ब्रत क्यों किया जाता है सावन के महीने में भोले नाथ की आराधना क्यों की जाती है सावन के महीने में सोमवार के ब्रत को इतना महत्तु क्यों दिया गया है सावन में भोले नाथ की जय जय कार क्यों होने लगत हैं दोस्तों भूले नाथ को सावन का महीना बेहत प्रिये हैं पूज्ञा अराधना इस महीने में सोमवार का ब्रत भी रखा जाता है सावन में सोमवार के ब्रत रखने से भगवानशियो मन्वांचित भल देते हैं कहते हैं सावन मास भगवान स्यू को बेहद ही प्रिय है और सावन मास में भगवान स्यू संकर धर्ती पर उतरते हैं और सावन मास के पूरे मेहिने भग्वान धर्ति पर वास करते हैं क्योंकि भग्वान स्यू को हर्याली बहुत प्रिय है इसलिए ऐसी मान्यता है कि भगवान स्यू इस महीने धर्ति पर वास करते हैं इस महीने भगवान स्यू बेल पत्र चड़ाने मात्र से ही बेहत खुस हो जाते हैं और हमें दुखों से मुक्ति देते हैं अब बात करते हैं सावन में सो मार का ब्रत क्यों रखते हैं यह ब्रत मनवानचीत फल प्राप्ति के लिए होता है सुक सम्रिद्धी के लिए रखे जाते हैं और खुसियों के लिए रखे जाते हैं सुक में जीवन व्यतीत करने के लिए रखा जाता है महिलाय यह ब्रत अपने पती की लंबी आयू के लिए रखती है और अपने घर में सुक सांती बनी रहे इसलिए रखती है तो दोस्तों आपको अगर यह वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कीजिए ऐसी जानकारी भरी वीडियो के लिए मिलते हैं जै जै महादेव